Welcome to all-in-one. आज के drawing lesson में है एक diagonal scale तो पहले question देखते हैं क्या है? Question ना बोला गया है कि a square of 25 square centimeter represents a plot of land of 225 square meter मतलब बोल रहा है कि 25 square centimeter का जो drawing 225 square meter को represent कर रहा है उसके बाद draw a suitable scale to read accurately from single decimeter up to 30 meter मतलब ऐसा एक scale बनाना होगा जिससे 30 meter तक हम लोग measure कर सके ऐसा एक scale बनाना होगा और उसमें decimeter भी दिखाना होगा उसके बाद लिख रहा है find the RF and length of the scale मतलब की scale का जो RF है वो दिखाना है और scale का length कितना होगा वो निकालना है उसके बाद लिखा है कि mark a distance of 23 meter 80 centimeter मतलब 23 meter 80 centimeter का total length scale में mark करके दिखाना है मतलब यहां पर हम लोगों को बोला था decimeter दिखाना है meter तो दिखाना ही है उसके बाद इसमें हम लोगों को देख रहा है कि centimeter भी दिखाना है मतलब एक scale में 3 unit दिखाना होगा तो पहले scale का RF निकालते हैं यहां से आता है 25 square centimeter और यहां 25 square meter पर आते हैं है यहां लिखते है 25 square centimeter इस एक यहां लिखते है 25 square meter और क्या लिखा जाए सकते हैं यहां इसको अगर अगर रूट कर देतों सिर्प सेंटीमीटर वाईगा 5 centimeter equals to 15 मेटर यहां पर 15 आएगा और स्कॉयर को रूट करने से स्कॉयर चला जाएगा मीटर रहे जाएगा उसके बाद यहां इसको पांच से डिवाइट करेंगे दोनों साइट को तो क्या होगा वान सेंटीमीटर एकवल्स चुछी मीटर इसके बाद इस मीटर को हम लोग सेंटीमीटर में कनवाट करेंगे तो यहां लिख सकते हैं वान सेंटीमीटर इस तो सेंटीमीटर आवा आते हैं आरेफ क्या हो जाएगा आरेफ हो जाएगा ड्राइफ हो जाएगा ड्राइंग लेंथ हमारा कितना है 25 स्कुरे सेंटीमीटर कहां आया वान सेंटीमीटर तो यहां हो जाएगा वान सेंटीमीटर और हमारा एक्चुल लेंथ क्या हां तीन सेंटी मीट हुए है है ले व्यान बाइ कर थी हंडरी यह हो गया को स्केल का आर्र यहां पर एक एनसड रखाया है यह सक वार दोना भाद देहिए को लेंगा ऩो इस एलेपट उब सकेल है है लेंद्ध प्ष्केल क्या है हम लोग जानते हैं लेंद्ध फब स्केल इकल टू आरेफ इनटू मैक्सिमाम लेंध त्री हंडेट्डर और मैक्सिमाम लेंध कितना मेजर करना है 30 मेजर देज मेजर आप्टू 30 मीटर अब 30 मीटर तो इसको मेटर को सेंटिमीटर में करेंगे तो यह तो यह अब यहां पर 00 जाएगा अब तीन दस एकॉल तू टेन अ दुई सेंटिमीटर तो यह यह आँ गया लेंथ ऑफ सकेल 10 मीटर और अब करना क्या है अब ड्गर्डॉएंग्स बनाना है ㅎ ट्राइंं के लिए कि एकका गृळएंग एक पिह यह व्हां घ्रक लेंध अब अब ड्राइंग में स्केल करें तो हम लोग 10 cm एक स्केल बनाएंगे लाइन लेंगे 10 सेंटीमिटर पहले लाइन बनाया कोई इसके बाद यहां से 10 सेंटीमिटर में एक मार्क लगाएंगे के अपके मांक लाज के बाद इस के बाद 10 सेंटीमिटर गो इसका 3 मीटर को रिप्रेजेंट करेगा इसको तीन श्का में बादेगा एक एक हिसा 10 मिटा रगर रिप्रेजेंट करें ना आ अ अपर तीन हिस्सा हो चुका है अभी और आ पर एक बर्टिकल लाइन मराना है कि यह लाइन अब किसी भी माप लेकर बना सकते हैं कोई प्रब्लम नहीं होगा तो इसके बाद यहां भी एक लाइन बढ़ना है यहां पर अब लाइन को जोड़ेंगे यह दोनों लाइन मिलाना है यहां एक परिंट यह हो गया यह हर एक जो हिस्सा है यह 10 मिटर को रिप्रेजन करेंगे टोटल स्केल है हमणा 30 मिटर का ठीक है अब यहां पर यहां से कुछी दूर में और एक लाइन बना लेंगे इसका कोई डिस्टेंस नहीं होता किसी भी किसी भी डायमेंशन लेके बनाया जा सकता है हो गया यह वाला मिटर रिप्रेजन कर रहा है तो यह हिस्सा हुआ टोटल टेन मिटर का एक मिटर बनाने के लिए क्या करना होगा इस इससे को टेन हिस्सों में बढ़तना होगा इसको तस इससे में बढ़ते हैं नहीं को अ कि था कि अब इन साथे पॉइंट को यहां ऐसे मार्क कर लेंगे कि अब कि अब कि अब कि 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 जो सारे एक-एक हिससे वह यह हिससे एक-एक हिससे एक मीटर को रिप्रेजन करेगा उसके बाद क्या करना है इस सारे लाइन को डायागनाली इस फर्स्ट पॉइंट को सेकंड पॉइंट से जोड़ना है सेकंड पॉइंट को थार्ड पॉइंट से थार्ड पॉइंट को नीचे वाला फॉर्थ पॉइंट से तो इसे चोल लेंगे है अब क्या करना है यह यहां से यह वाला लाइन है इसको लोगो इसको भी टेन हिसा में बाटना है कि यहां जो सारे पॉइंट मिलें इन पॉइंट से भाड़क पॉइंट से होलेजेंटल लाइन बनाएं यहां दिखेंगे 0 ला दिखेंगे 70 20 यह हैं मिटर स्केल का आड़ एक है वान टू ट्री है अब अमारे स्केल कुप्लिट हो चुगा है आप देखेंगे तो यहां है यह है 10 मिटर है एक हिस्चा एक मिटर मतलब यह भी हिस्चा एक मिटर होगा यह है एक मिटर मतलब 1 मिटर एक हिस्चा यह 9, 8, 7, 6 यह वाले चुट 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 हिस्चा है एक एक डेसिमिटर करके नहाट ऐसे हो जागा उसके बाद हम लोग देखेंगे यहां पर तो यहां पर हम लोग को लिखना है डेसिमिटर कि अब लोगों को जो यह स्केल हो गया कम्प्लिट अब यहां पर जिया था मार्क डिस्टेंस अब 23 मीटर एंटी सेंटी मीटर कैसे लेंगे यह हो गया 20 मीटर अब 23 मीटर मतलब यह हो गया 23 मीटर अब 80 सेंटी मीटर यह है एक एक हिस्सा है 10 सेंटी मीटर एक है यहां पर 10 20 30 40 50 60 70 80 तो यह यहां जो पॉइंट हुआ इस पॉइंट को हम लोगों मार्क करना है और यहां से एक लाइन अब यहां से ऐसे एक लाइन मनना है और यहां पर एक लाइन मनना है जोनों को जोड़ना है यह वाला जो लाइन है डिस्टेंस यह डिस्टेंस हमारा हुगा 23 मीटर और यहां पर लिखना है जीरो कि यह जीरो पॉइंट है यहां पर 1,2,3,4,5 यह पॉइंट फाइब यह है 10 तो यह हो गया डियावनल स्केल कम्प्लेक्ट थैंक यू फॉर वाचिंग और कोई प्राब्लम हो तो कमेंट में लिखना ना भूला